दोस्तों, हमारे भारत देश में एनर्जी ड्रिंक की डिमांड काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है और उसमें सबसे पहले नंबर पे आता है red bull. तो red bull पीने वाले लोगों के मन में यह क्वेश्चन जरूर होता है कि red bull Kis देश की कंपनी है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि red Bull Kya Hota Hai और Red Bull Kis देश की कंपनी है। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि red bull ka malik kaun hai. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोगों ने कभी भी red bull पिया है या नहीं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya dot com तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। अब जान लेते हैं कि red Bull Kya Hota Hai. तो दोस्तों, red bull एक एनर्जी ड्रिंक है जिसे पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है और मार्केट में एनर्जी ड्रिंक के मामले में red bull पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बिका जाने वाला ड्रिंक होता है red bull. Red Bull company हर साल लगभग 630 करोड़ से भी ज़्यादा कैन बेच देती है। red bull एक ऑस्ट्रेलिया देश की कंपनी है जो कि यूरोप में स्थित है और इसे red bull GmbH नाम की कंपनी बनाती है। और अब जानते हैं कि red bull pine se kya hota hai. Red bull एक एनर्जी ड्रिंक होती है जो कि नॉन अल्कोहलिक बीवरेज है, यानी कि इसमें बिल्कुल भी अल्कोहल नहीं होता है। तो लोगों का यह मानना है कि red bull को पीने के बाद एनर्जी आ जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि red bull में कैफीन नामक पदार्थ डाला जाता है। कैफीन वो पदार्थ होता है जो कि चाय, कॉफ़ी, कोला और अन्य फूड आइटम में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। और अब हम जानते हैं कि red bull kaise banta hai. तो red bull एक एनर्जी ड्रिंक होती है और इसे बनाने में caffeine, sugar, taurine, vitamin B, carbonated water और बेकिंग सोडा जैसे पदार्थ को मिलाकर red bull को बनाया जाता है। और अब जानते हैं कि Red Bull Kis देश की कंपनी है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, red bull ऑस्ट्रिया देश की कंपनी है जो कि यूरोप में स्थित है। और अब जानते हैं red bull ka malik kaun hai. तो red bull का मालिक रेड बुल GmbH नाम की एक कंपनी है। अब जानते हैं क्या red bull में अल्कोहल होता है या नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का ये सवाल है। तो जी नहीं दोस्तों, red bull एक एनर्जी ड्रिंक है और इसमें बिल्कुल भी अल्कोहल नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।